परनाम दिदी परनाम भाईया अच्छा दिदी इसा वारना सब और डीपी पलोट जे हां माय लहली आज घूमे अहां के देखाई छी हांसुआ लेके यहां पर खारा हां भाईया याल छी कहांसा लेका काट ही के लिया अच्छा अच्छा आज ये कट वाई कर रहे नाम हे लिला देऴी घर पतारी गाकर जेला मुझा फर्पूर है अच्छा दिदी पट चाई अब कटाई शूरू कर वेया ही भाया सीवाह प्राइब धाइब याज नाप गेल खिन हो तीन जगां अच्छा आई पलोट में तीन जगा शीवाह नाप गेला है दू मीटर लंबा दू मीटर चारा हो हें कट्वे भीया वोतने क्या रिच काटे के अच्छा देखना भाया यह निसान लागाल है का दू मीटर लबादू मीठर शौरा और इंदर में रश्री के अंदर में यह पेर हैं इससे हैं काटे के अज्छारे के अच्छा यह जे लागल है रश्री के चारो तरप एक रहा अंदर में जतना पेर पर रहल है वो तने के काते के जारे के हैं अच्छा ठीक है दीदी तक काटू मतलब आही तरह से दू जगा के और कट वह आया है अच्छा मतलब आही तरह से दू जगा के और कट वहां अलागा जो आलागा जब लेजे दरवा जापार, अउकरा अलग अलग जहार भई। ठीक ज़िए। भई याई, डीपी पलोट तो हम काट ले लिया है। आप सीपी पलोट काटे की है। अच्छा तरही सीपी पलोट है। हाँ, इसीपी पलोट है। वही से उतना अच्छा बाली अई में ना दिदी ना अपना अथी से कली बैग्याई तरह से कली अपना अथी तरह से कली है अच्छा अच्छा माने वु बैग्यानिक तरीका से कली है अच्छा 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 माने वु बैग्यानिक तरीका से कली है अच्छा अच्छा परने साब लागाल है भाई या काटिये रहल शेये काट बहुत तो वजन दुनु के फरक बुझाईये जाते हैं अब तो जहाई से हकीकत फरक वजन के बाद हे भुझाते हैं अचा भई आया यंवे चेन लगले है का चलू अहां हम कट लेए गई चालू अब आई खी कहीं तहां दुरु परचालाई चलू ते घल फरक बाद है तीन जगा के बोजा है का तीनुके तीन जगा जार के ओजन कर बाई अच्छा अच्छा दीदी, तहा कि कहे के मतलब है, तिनू अलग-अलग कटली हो leftु और बोज़ा बनली होई तरह से तिनू के अलग-अलग जार के वजन कर्वें? यहां वजन कर भे तिनु के अलगर्त। आज़िय भीसारैँ थारुएं, होँट। खुछ। टिनु के फटक का तयार के जितनतए नत्पाएं, बतलादैएं का नैन्ट। क्यों अज़िवहन했습니다 तिनू के अलगर्त। कर रहा हल थी ठीक कर रहा हुआ है जारू भाई है कि यह कितना भेगल दू किलो 700 ग्राम दू किलो 700 ग्राम भेगल कि दू किलो 600 ग्राम हाँ दू किलो 600 ग्राम भेगल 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 ठीक है दीदी अब तीसरा रखू ना पहिल का भेगल दू किलो 700 ग्राम भेगल दू किलो 600 ग्राम भेगल उठाव तीन किलो 300 ग्राम हां ग्राम हार म भेगल दू किलो 1 5 bd . आर दू किलो 700 ग्राम भेगल भेगल अब दू किलो 600 ग्राम फोल्ट किलो 3 3 माने टोटल हम जोड देली समझली दी आसत हो गेल 2 किलो 870 गराम तहां के हम निकाल लेली है कठ्था में एक क्यूंटल 30 किलो प्रती कठ्था के हिसाब से सबर्ना सब वन के भिराइटी के इधान जे है आहां के मनिगिर लगा कठ्था में कठ्था में एक कुंटल 30 किलो तब इतना पागेल अब सीपी भी नापले इतना डीपी पलोट के रह लगा हाँ अब सीपी भी नापले दू किलो चरह है ली कुछ और चरह था इतना पहला हो गेल दू किलो 200 सीपी पलोट के हाई इसीपी पलोट के हाँ अब सीपी पलोट के हाँ इभी भेगल दू किलो दू साओ तीन की दू किलो साओ सो तीसर का भेल दू किलो साओ सो अचा दीदी इसीपी पलोट रहा ला एक रो हम जोर देली आवसा तेकर आगेल दू किलो तीन सो सतर गराम अब कठा में चलू हम कठा में निकाल देली एक क्यूंटल सारे साथ किलो आयल है तेकर आठ किलो मानलू तंका कम तहीं आगेल एक क्यूंटल आठ किलो परती कठा के हिसाब से कर्मानिगिर्ला करें अच्छा दिदी ये वो बात पर गौर करूं दुन्नू है सबरने सबवन लेकिन सीपी और डीपी दू ढंग से लगायल में जैसे की डीपी बैग्यानिक तरीका होगे तो बैग्यानिक तरीका से कैला से और अपना तरीका में लम्सम आहां के तईस क थीलों के फरक होगें तई बाया जैनिक तरीका सही काला छेंच थीक है वही मेत ना की शान के भल आइए फैया है अच्छा दीदी त caller Orange ॹपि दी से लोगा रहा वह अपना ठीदी से बैग्यानिक तरीका से अफर चीन देवरिया है ज्यादर मन भषय को थे वह संडानों कि परना कि सबकिसान भया दिदिशन रोधे बाढ़ी इलाकाने सबरना सब अंधान लगाऊ ता अधिक उपच्टा